कहानी की सुरुवात में हम समुद्र में एक बड़े से सिप को देखते हैं जिसका एक कर्मचारी सिप के बॉटम में कैद एक बड़े से सार्क को खाना खिलाता है और साथ में वो उस सार्क को एक सीरम भी लगाता है जिससे उस सार्क की आखे पीली हो जाती है अगले सीन में हम इस बात पर वो छोटा सार्क मान जाता है और वो उस बड़ी सार्क के पिंजरे का दर्वाजा खोल देता है दर्वाजा खुलते ही बड़ी सार्क पिंजरे को तोड़ कर खुद को आजात कर लेती है इसके बाद वो बड़ी सार्क बोलती है कि मेरा बदला लेने का समय आ गया है और वो उस छोटी सार्क के साथ वहाँ से निकल पड़ती है अगले सीन में हम पिंक कलर की एक छोटी मचली को दिखते है जिसका नाम पी होता है वो किसी से जान बचा कर भाग रहा होता है और भागते भागते वो एक छोटी से चटान के पास जा कर रुख जाता है तभी एक बड़ी सी परचाई उसकी तरफ बढ़ती है लेकिन ये कोई बड़ी सार्क नहीं बलकि पी का बेटा होता है दरसल पी अपने बेटे के साथ खेल रहा होता है और ये दोनों खूब मस्ती करते है इसके बाद पी अपने बेटे के साथ वहाँ से आगे बढ़ जाता है जहां उसे एक केकड़ा मिलता है जिसका नाम पी अरे होता है कुछ आगे बनने पर उन्हें एक नीली मचली मिलती है ये पी की मा होती है जो पी और उसके बेटे से मिलकर बहुत खुश होती है वहाँ से कुछ आगे बनने पर उन्हें एक नीली और एक तीन आख वाली मचली मिलती है जो पास के गुपा में घूमने के लिए जा रहे होते हैं ये सुनकर पी का बेटा उन लोगों के साथ चलने को कहता है लेकिन पी उन के साथ जाने से मना कर देता है क्योंकि उसने आज अपनी पत्नी केंड्रिया को वादा किया था इसके बाद वो अपने दोस्तों के पास जाता है और उनके साथ मिलकर पी के इलाके के उपर हमला करने का प्लान बनाता है ट्रॉय की बाते सुनकर उसके दोस्त बहुत खुस होते हैं दूसरी तरफ हम पी को देखते हैं ट्रॉय अपने साथियों के साथ तेजी से पीक के इलाके की तरफ बढ़ रहा होता है तब ही वो केकला जिसका नाम पियरे होता है वो ट्राय को अपने साथियों के साथ आता हुआ देख लेता है और वो ये बाते सभी को बता देता है ये खबर सुनते हैं सब परिसान हो जाते हैं और अपनी जान बचा कर इधर उदर भागने लगते हैं लेकिन जब Troy अपने साथियों के साथ पी के इलाके में आता है तो वो आगे नहीं जापाता है क्योंकि जहां पी छोटी मश्रियों के साथ रहता है उस जगा और समंदर के का條 reply से बात करेगा इसके बाद वो कच्छवा चट्टान के दिवार के पास जाता है जहां पर reply भी होता है वो चट्राई से कहता है कि वो यहां से चला जाए और उन शोटे जीवों को अपनी जिन्दगी जीने दे इस पर reply बोलता है कि वो लोग अब उससे नहीं बच सकते क्योंकि चार दिन बाद समंदर में जुआर आने वाला है जिससे समंदर का पानी का लेवल बढ़ जाएगा तब वो लोगों पर हमला करेगा और तब उन्हें ये चट्टान की दिवारे भी नहीं बचा फाएगी इसके बाद वो अपने टेल से चट्टान पर एक जुरदार वार करता है जिससे चट्टान से पत्थर गिने लगते हैं और कच्वे को अपनी जान बचा कर भागना पड़ता है और धमकी देने के बाद ट्राय वहां से चला जाता है इसके बाद हम देखते हैं कि सभी मचलिया पूरी तरह से डरी हुई है तभी वहाँ पर कच्छवा आता है जो सबको बताता है कि इस बार मामला कुछ ज़्यादा गंबीर है लेकिन वो लोग चिंता ना करे वो इसका कोई ना कोई हल जरूर निकाल लेगा वो तुम्हारी बातों को मानते हैं और उन्हें जरूरत है एक सही कैप्टन की और वो तुम हो तुम अगर इन्ने ट्रेनिंग दोगे तो ये युद्ध के मैदान में तुम्हारा साथ जरूर देंगे कच्वे की बात मानकर पी सभी छोटे छोटे जीवो को ट्रेनिंग देना सुरू कर देता है अब एक दिन ट्रेनिंग देने के दोरान एक समुद्री साप इने देख लेता है और वो इस बात को ट्रॉय को बता देता है और अब P के बीच में ट्रॉय का एक आदमी होता है जो उनकी पलपल की हर कबर ट्रॉय को देता रहेगा इसके बाद हम देखते हैं कि P सभी छोटे जीवो को युद्ध ब्यास करा रहा होता है लेकिन कोई भी खुद पर अच्छे से कंट्रोल नहीं कर पा रहा था और देखते ही देखते वो सबका फेबरेट बन जाता है अब एक दिन जब P सभी को ट्रेनिंग दे रहा होता है तभी वहाँ पर रॉनी आता है जो P से कहता है कि सभी जीवो के पास अलग-अलग सकती है तो क्यों ना एक प्रोग्राम का आयोजन किया जाए जिसमें सभी जीवो अपने टैलेंट का परदर्शन करेंगे और इस परकार सभी को अपने पावर्स के बारे में पता भीचा जाएगा और उसे ट्रेनिंग देने में आसानी होगी रॉनी का ये प्लैन सबको बहुत पसंद आता है इसके बाद एक प्रोग्राम का आयोजन होता है जिसमें सभी जीवो अपने टैलेंट का परदर्शन करते है वहीं दूसरी तरफ रॉनी ये सारी बाते ट्रॉई को भी बता देता है रॉनी की बात सुनकर ट्रॉई बहुत खुस होता है वो जरूर अपने मकसद में काम्याब होगा उधर रॉनी सभी छोटे जीवो का आडिसन ले रहा होता है जहांपर सारे जीव अजीवो गरीब काना में दिखा रहे थे वहीं पी अपने कुछ दोस्तों के साथ उस पुरानी पंडुबी के अंदर होता है अगले सिन में हम पी को देखते हैं जो केंट्रिया से मिलने जाता है और कहती है कि तुमने देखा कि आडिसन में सभी कितने खुस थे उसने आज दक इन सब को इतना खुस कभी न costly नी देखा इस पर पी कहता है कि यह सब तो ठीक है यहां पर सारी जीवाब रॉनी का समर्थन कर रहे थे इस बात से पी दुकी होकर वहाँ से चला जाता है और वो सीधा अपने गुरू कच्वे के पास जाता है वो उससे कहता है कि अब वो अकेरा पढ़ चुका है उसने उन्हें सिखानी की पूरी कोसिस की लेकिन कोई फाइदा नहीं उसे विश्वास नहीं हो रहा कि केंड्रिया रॉनी का साथ दे रही है इस पर कच्वा बोलता है कि कोई बात नहीं समय के साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा इसके बाद वो पी को एक जादूरी ड्रैगन दिखाता है और उन्हें सक्त हिडायत देता है कि कोई भूलकर भी उस रेट क्लिफ को ना चुए लेकिन वहाँ पर रॉनी छुपकर पी की सारी बाते सुन रहा होता है और वो ये सारी बाते ट्रॉय को जाकर बता देता है जिस पर ट्रॉय कहता है कि तुम किसी भी तरह से उस ट्रैप को बरबात कर दो नहीं तो वो उसे जिंदा नहीं छोलेगा इसके बाद रॉनी वहाँ से निकल जाता है तब ही रास्ते में उसे एक मचली मिलती है जो बहुत डरी हुई थी दरसल रॉनी इसी बहाने से पीके बनाए गए ट्रैप को बरबात करना चाता था अब सभी जीव गुफा के अंदर चले जाते हैं और रेट क्लिफ को लेकर वहाँ से निकल जाते हैं यहाँ पर पीके लोग इने रोकने की पूरी कोसिस करते हैं यह सुनकर केंड्रिया बोलती है कि यह कहीं नहीं जाएगा और इस पर उन सब को पूरा भरोसा है कि वो उनका दुस्मन नहीं है और अगर उसे इससे दिक्कत है तो वो यहाँ से चला जाए ये सुनकर पी पूरी तरह से तूट जाता है और वो वहाँ से चला जाता है दूसरी तरफ हम Ronnie को देखते हैं जो Troy के पास जाता है और उसे कहता है कि तुम्हें जल्दी करना होगा क्योंकि पी को उस पर सख हो गया है इस पर Troy कहता है कि तुम चिंता मत करो तुम बसुलोगों को नाच गाने में फसा कर रखो आगे वो देख लेगा कि उसे क्या करना है इसके बाद हम पी को देखते हैं जो कच्छवे के पास जाता है लेकिन कच्छवा एक ज्यादवी दुनिया में चला गया था लेकिन तब तक रोनी को भी समझ में आ जाता है कि वो ये सब सही नहीं कर रहा है उधर पी कच्छवे से कहता है कि इस समय उनकी हालत बहुत खराब है कल ट्राय उन पर हमला करने वाला है और अभी तक उनके पास कोई योजना नहीं है ये अपने ट्राय को एक बार फिर से बनाते हैं और किसी तरह केंड्रिया को ट्राय के चंगुल से चुडाने की कोसिस करते हैं लेकिन इससे पहले की पी केंड्रिया को ट्राय के चंगुल से बाहर निकाल कर वहां से भागता अगले सीन में हम पी को देखते हैं, जो केंड्रिया को लेकर अपने इलाके में पहुंच जाता है, वहीं दूसरी तरफ हम कच्वे को देखते हैं, जो धदकते लावों के बीच में से होते हुए एक बड़े से आग की गहरी खाई के पास पहुंचता है, और वो उस खाई में और वो जीतने लगते हैं, लेकिन तभी ट्राई पीचे से हमला करके कच्वा को नीचे गिरा दिता है, जिससे उसके हाथ से ड्रैगन का कंट्रोल छूड़ जाता है, अब ट्राई और उन सारे चोटे जीवों के बीचे एक खदरनाक युद्ध होता है, और इसी फाइट के पत्मिक इंडिया को वापस पा कर बहुत खुस होता है, और सभी छोटे मचलिये ट्राई से पीच्छा शूटने पर बहुत खुस होती है, और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है, तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज दू लाइक और शेयर दा